Welcome back दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Dakshta Exam 2023 revision test series के सेट टू के कंप्लीट 100 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर 100 तक सिलेबस बेस्ड प्रश्नों के समूह हैं, जिसमें 10 क्वेश्चन रीजनिंग से भी ऐड किए गए हैं, जो आपके नवीनतम पाठ्यक्रम का अभिन्न अंग है। इतना ही नहीं बल्कि सामान्य हिंदी हो, चाहे पर्यावरण हो, चाहे गणित हो, चाहे शिक्षण शास्त्र हो, हर विषय से सिलेक्टेड क्वेश्चन ऐड किए गए हैं। दोस्तों, यह टेस्ट सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमने कुल 10 टेस्ट सीरीज दिए हैं और सबके सब सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं। इसे प्राप्त करने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा संपर्क सूत्र है seven six three one three one four nine four eight. इसके अतिरिक्त हम dakshta pariksha की कंप्लीट तैयारी कराते हैं। पीडीएफ नोट्स, लाइव क्लास के माध्यम से आपके हर कन्फ्यूजन दूर करते हैं। पहला सवाल है, निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द संज्ञा है? संज्ञा उसे कहते हैं जो नाम को, भाव को व्यक्त करता है। यहाँ पर क्रोध जो है एक संज्ञा है। अन शब्द संज्ञा के अतिरिक्त विशेषण या अन है। आंसू का बहुवचन क्या होगा? बहुवचन कहते हैं पुदरल को। आंसू जो होता है वो एक सिंगुलर वर्ड है, इसका बहुवचन होता है आंसुओं। अगला प्रश्न है तीन नंबर, संगम का सही संधि विच्छेद क्या होगा? संगम का जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो सम और गम मिलकर संगम बनता है। चौथा प्रश्न है, इसमें शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, यानी चार लिखावट में तीन गलत है, एक सही है। नक्षत्र जो होता है अक्षर से लिखाता है और तरह का उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वागतम में प्रयुक्त संधि का नाम बतलाएं। संधि कई प्रकार के होते हैं, लेकिन स्वागतम में जिस संधि का प्रयोग हो रहा है सुजुर आगतम, वह है यन संधि। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। एक कहानी है हार की जीत, इसमें हारने वाले की जीत होती है, जीतने वाले की हार होती है। बहुत ही रोचक कहानी है। इस कहानी के जो कहानीकार हैं वो सुदर्शन जी हैं। अगला सवाल है सात नंबर, आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पर्यायवाची कहते हैं ऐसे शब्द को जिसका मीनिंग सेम हो। ऐसा शब्द तलाशिए जिसका मीनिंग आकाश हो। यहाँ पर तीन शब्द ऐसे हैं जिसका मीनिंग आकाश होता है, लेकिन अम्बक जो होता है आकाश का पर्यायवाची नहीं है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। विश्वामित्र का सही संधि विच्छेद कीजिए। विश्वामित्र का जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो बनेगा विश्वजुर अमित्र। विश्वजुर अमित्र मिलकर विश्वामित्र बनाता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ नंबर, दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द तलाशिए। आत्मजा, नंदिनी, कन्या, बेटी, ये सब के सब एक मीनिंग रखते हैं, लेकिन भार्या जो होता है इसका अर्थ अलग होता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? प्रत्यय उसे कहते हैं जो किसी शब्द के बाद में लगकर नया शब्द बनाता है। यहाँ पर मान जो है एक शब्द है, इसमें अप उपसर्ग लगता है तो अपमान बनता है। योग में अभी लगता है तो अभियोग बनता है। व्यायाम में कोई प्रत्यय नहीं है। कहने का अर्थ ये हुआ तीनों में से कोई ऐसा शब्द नहीं है जिसकी रचना प्रत्यय से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहिरंग का विलोम बतलाएं। बहिरंग का मतलब होता है बाहरी रंग, इसका उल्टा हो जाएगा अंतरंग यानी भीतरी रंग। शुद्ध वर्तनी के चयन करना है। यहाँ पर लिखा हुआ था अध्येता। अध्येता जो होता है इसमें शुद्ध वर्तनी तलाशिए। आधा द य एकर ये तो आकारता। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर, शेष कादम्बरी के रचयिता कौन है? शेष कादम्बरी के रचयिता अलका सरावगी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा मुहावरा नहीं है? आस्तीन का सांप, उल्लू बनाना, कमर टूटना, ये सब के सब जो है मुहावरा हैं। लेकिन दूर का ढोल सुहाना ये जो है लोकोक्ति है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है, पवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पवन कहते हैं हवा को। हवा को आप वायु भी कह सकते हैं, समीर भी कह सकते हैं, वात भी कह सकते हैं, लेकिन अनल का मतलब आग होता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अति। अति का विलोम क्या होगा? अति का मतलब होता है अत्यधिक होना, इसका उल्टा हो जाएगा अल्प। अगला सवाल है, के लिए के कारक का चिन्ह है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए, यानी ये के लिए जो है संप्रदान कारक का चिन्ह होता है। जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे प्रत्यय कहा जाता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप खड़ी बोली है। यौगिक शब्द होता है। यौगिक शब्द क्या होता है, आइए हम आपको बतलाते हैं। यौगिक शब्द ऐसे शब्द को कहते हैं जो दो शब्दों के मेल से बना हो। यहाँ पर पाठ और शाला दो शब्द है, इसलिए पाठशाला जो है एक यौगिक शब्द हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्य पुस्तक का नाम क्या है? कक्षा आठ की जो हिंदी की पाठ्य पुस्तक है उसका नाम है किसलय भाग तीन। अगला सवाल है, रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार ईर्ष्या सबसे पहले किसे जलाती है? रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार जो है ईर्ष्या सबसे पहले स्वयं को जन्म देने वाले को जलाती है। अगर आपके मन में ईर्ष्या है तो सबसे पहले आप जलेंगे। ये जो है आपके पाठ्य पुस्तक के चैप्टर से लिया गया प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है, कविता मानव बनो के अनुसार मानव को क्या नहीं करना चाहिए?
मानव जो होता है उसे अपने हृदय की भस्म से जलना चाहिए, उसे जो है अपने कर्तव्य को अच्छे से निभाना चाहिए, उसे अपने आंसुओं से सिंचाई कर हरा भरा बनाएं। यानी आप अपने आंसू से संसार को सींच सकते हैं, लेकिन मानव को ये चाहिए कि वह किसी का आसरा करना अच्छा नहीं है, यानी उसे किसी का आसरा करना नहीं चाहिए। जो कुछ करना है आप खुद कीजिए, किसी की प्रतीक्षा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 नंबर, शेर ने चतुर चित्रकार को क्या कहकर पुकारा? शेर जो है जंगल में होता है, चतुर चित्रकार जंगल में चला जाता है और शेर उसे खाना चाहता है। चतुर चित्रकार ने शेर को कहा कि मैं आपका चित्र बनाऊंगा, लेकिन उसे चकमा देकर चतुर चित्रकार भागने लगते हैं। तो शेर जो है उस चतुर चित्रकार को कायर डरपोक कहकर पुकारते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर, सीखो कविता ने क्या सीख दी है? एक कविता है आपकी पाठ्यपुस्तक में सीखो, उसने जगना और जगाना सिखाया है, जीवन पथ में बढ़ना सिखाया है, सच्ची सेवा करना सिखाया है, यानी सही जवाब हो जाएगा उपर्युक्त सभी। 26 नंबर क्वेश्चन है, एक्स बटा सात बराबर छः में एक्स का मान ज्ञात कीजिए। एक्स बटा सात का मान छः है तो एक्स का वैल्यू सात गुने छः हो जाएगा। ये जब भाग में है तो बराबर के इस साइड गुना में हो जाता है, सात छक्के बयालीस होता है। अगला क्वेश्चन है 27 नंबर, समकोण त्रिभुज का एक कोण होता है। समकोण त्रिभुज जो होते हैं वो इस तरह के होते हैं, लगभग शेप नहीं बना है, आप देख सकते हैं। ये हुआ समकोण, एक कोण 90 डिग्री होना इसका मस्ट होता है। अगला सवाल है 28 नंबर, उन्नीस लाख सात हजार नौ सौ साठ को अंकों में लिखे। अब बात आती है 19 लाख की, तो 19 जो है सब जगह मौजूद है, हमें तलाशना है 7000। 7 का मतलब होता है जीरो सात, जीरो सात आपको जो है सिर्फ और सिर्फ एक जगह दिखाई दे रहा है। यहाँ पर डबल जीरो सात है, यहाँ हमें सिर्फ जीरो सात की तलाश है। बाकी आप आगे के अंक को भी मिला सकते हैं 960, यानी उन्नीस लाख सात हज़ार नौ सौ साठ की लिखावट ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही क्रम कहते हैं घटते क्रम को। पहले आप बड़ी संख्या लिखिए, फिर उसके बाद उससे छोटी, फिर उसके बाद उससे छोटी, अंत में सबसे छोटी। यहाँ पर सबसे पहले हमने दस हज़ार लिखा, उसके बाद नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, फिर नौ हज़ार नौ सौ अंठानवे, फिर नौ हज़ार नौ सौ नब्बे। इसे कहते हैं अवरोही क्रम। आरोही क्रम जो होता है इसका ठीक उल्टा होता है, हम छोटे से बड़े की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 30 नंबर, बिस्किट का एक पैकेट है, इसमें कुल 7 बिस्किट हैं। ऐसी ऐसी हमारे पास 10 पैकेट है, तो कुल कितने बिस्कुट हैं? एक पैकेट में 7 है तो 10 पैकेट में 7 गुने दस सत्तर हो जाएंगे।
सही जवाब है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर, इसको बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। बढ़ते क्रम को आप जो है कहीं कहीं आरोही भी लिखा पाएंगे। इसमें जो है सबसे पहले छोटी संख्या को, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, अंत में सबसे बड़ी को लिखते हैं। ये 6006 है, उसके बाद 6606, फिर 6660, फिर है 6666। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, बकरियों के एक झुंड में कुल पैरों की संख्या 60 है, कुल बकरी की संख्या बतलानी है। आपको पता होगा कि बकरी के चार पैर होते हैं, इसलिए बकरी की संख्या निकालने के लिए हम पैरों की संख्या को चार से भाग देंगे। जब आप 60 को चार से भाग देंगे तो पंद्रह चौके साठ, पंद्रह प्राप्त होगा। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, बारह हजार आठ सैकड़ा एक दहाई सात इकाई को अंकों में लिखना है। बारह हजार का मतलब होता है बारह हजार, आठ सैकड़ा का मतलब होता है आठ सौ और एक दहाई का मतलब होता है दस और सात इकाई का मतलब होता है सत्रह। आप देख पाएंगे कि बारह हजार आठ सौ सत्रह कहाँ पर लिखा हुआ है, ये ऑप्शन ए में अवेलेबल है। अगला सवाल है छः सौ चौवन में छः का जातीय मान बतलाएं। जातीय मान कहते हैं फेस वैल्यू को, यानी जो दिखता है वही जातीय मान होता है। छः का जातीय मान छः, पाँच का जातीय मान पाँच, चार का जातीय मान चार, यानी छः सौ चौवन ही नहीं किसी भी संख्या में छः का जातीय मान छः ही होगा। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला सवाल है किसी द्विविमीय आकृति के चारों ओर के घेरे को क्या कहते हैं? द्विविमीय आकृति उसे कहते हैं जिसमें लंबाई हो, चौड़ाई हो, लेकिन ऊंचाई न हो। इसके जो चारों ओर का घेरा होता है इसे परिमिति कहते हैं, परिधि कहते हैं, परिमाप कहते हैं। इसका तीन नाम है, अंग्रेजी में इसे पेरीमीटर कहते हैं, यानी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है समतल सतह वाली आकृति है, यानी ऐसी आकृति जिसकी सतह समतल हो। शंकु, गोला, बेलन ये सब थ्री डी शेप है। इसमें लंबाई चौड़ाई के साथ साथ ऊंचाई भी होता है। ऊंचाई तो ऊंचाई, इसकी जो सतह होती है समतल न होके गोल होती है, यानी घनाभ जो है ये समतल है। इसमें जो है लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होता है, लेकिन ये जो है किसी भी तरफ से देखेंगे तो ये आपको समतल दिखाई देगा, इसे ही कहते हैं घनाभ। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन, इसमें कौन सही है? बड़ा और छोटा का निशान दिया हुआ है, आपको पता करना है बड़ा कौन है छोटा कौन है। एक बटा दो क्या तीन बटा दो से बड़ा होता है? गलत। पाँच बटा दो क्या पाँच बटा चार से बड़ा होता है? ये अपनी जगह सही है। जब अंश का वैल्यू सेम हो तो हर में जो छोटा होगा वो बड़ा होगा, ये नियम हमने आपको बतला दिया था। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर बटा आठ को दशमलव में बदलने पर प्राप्त होगा। आप पचहत्तर को आठ से भाग दीजिए, कितना आता है? आठ नमा बहत्तर आएगा, बचेगा तीन, दशमलव देंगे जीरो बैठाएंगे, आठ तिरिक चौबीस आएगा, बचेगा छः, यहाँ पर फिर जीरो बैठाएंगे, आठ सत्ते छप्पन हो गया, चार बचा, आठ पंचे चालीस, यानी nine point three seven five. नियम ये कहता है कि जब पाँच या पाँच से ज़्यादा हो तीसरा डिजिट तो एक दूसरे डिजिट में ऐड कर देते हैं, यानी थ्री सेवन जो होगा थ्री एट हो जाएगा। नियम के अनुसार सही जवाब ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन है आठ अठारह चौबीस का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा? लघुत्तम समापवर्तक निकालना आपको आता होगा, हमने इससे पहले भी समझाया था। लघुत्तम समापवर्तक आप दो विधि से निकाल सकते हैं, एक होता है भाग विधि, दूसरा होता है गुणनखंड विधि। आइए हम भाग विधि से निकाल कर दिखलाते हैं। चार से हम भाग देंगे, चार दूनी आठ, अठारह अपनी जगह रहेगा, चार छक्के चौबीस। फिर हम जो है दो से भी भाग दे सकते हैं, दो इकाई दो, दो नौ अठारह, दो तिया छः। हम जो है तीन से भी भाग दे सकते हैं, तीन तिया नौ, तीन इकाई तीन। अब सबको आपस में गुना कीजिए, तीन तिया नौ दूनी अठारह चौके बहत्तर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है एक दर्जन केले का मूल्य चालीस रुपया है तो सौ रुपये में कितने केले मिलेंगे? चालीस रुपये में मिलते हैं एक दर्जन केले यानी बारह केले, तो अस्सी रुपये में मिलेंगे दो दर्जन, बीस रुपये में आधा दर्जन, यानी कुल जो है सौ रुपये में आपको ढाई दर्जन केले मिलेंगे। इसे सही निकालने का तरीका ये है कि आप सौ को चालीस से भाग दे दीजिए, जब चालीस से सौ को भाग देंगे तो टू पॉइंट फाइव प्राप्त होगा। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, इसमें जो है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कोई जो है मुनासिब अक्षर संख्या आपको लिखना है। एम गुने एन बराबर है तेरह गुने चौदह, एफ गुने आर का वैल्यू क्या हो जाएगा? दोस्तों इस तरह के प्रश्न को रीजनिंग कहा जाता है। ए से लेकर जेड तक छब्बीस लेटर होते हैं, सबका एक वैल्यू होता है। ए को वन मानेंगे, बी को टू मानेंगे, सी को थ्री मानेंगे, डी को फोर मानेंगे। इस तरह एम का वैल्यू तेरह होता है, एन का वैल्यू चौदह होता है। तो एफ गुने आर क्या होगा? एफ का वैल्यू जो होता है सिक्स होता है, आर का वैल्यू अठारह होता है। आर जो है अल्फ़ाबेट में अठारहवां लेटर है, एफ जो है अल्फ़ाबेट में छठा लेटर है, एम जो है अल्फ़ाबेट में तेरहवां लेटर है, एन जो है अल्फ़ाबेट में चौदहवां लेटर है। इस प्रकार आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। सही जवाब ऑप्शन सी है। अगला सवाल है बयालीस नंबर, सोलह छप्पन बत्तीस बराबर वाट, यानी सोलह को आप छप्पन लिख सकते हैं तो बत्तीस को कितना लिखेंगे? दोस्तों आप जो है इसमें संबंध देखिए, सोलह और बत्तीस का क्या संबंध है, वही संबंध छप्पन और वाट का होगा। सोलह का दो गुना बत्तीस होता है तो छप्पन का दो गुना हो जाएगा एक सौ बारह। सही जवाब है ऑप्शन बी।
अगला सवाल है, सुरक्षित रक्षा करना, निरापद वाट। सुरक्षित का मतलब होता है रक्षा करना, इसी तरह निरापद का मतलब होता है चौकसी करना। जब आप किसी की रक्षा करेंगे तो वो सुरक्षित कहलाता है, इसी प्रकार किसी की चौकसी करेंगे तो वो निरापद कहलाता है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 44 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नीचे जो है एक बड़ा अक्षर लिखा हुआ है इंटरनेशनल। कहा गया है कि दिए गए अक्षरों को मिलाकर केवल एक शब्द नहीं बना सकते हैं, यानी इसमें चार शब्द हैं ए बी सी डी, चारों शब्द जो हैं इसी अक्षर से मिलकर बने होने चाहिए। अगर कोई भी एक लेटर ऐसा मिल जाए जो इसमें न हो तो वो जो है आपको चुनना है। ए एल ओ एन ई को देखें तो यहाँ पर ए मौजूद है, एल मौजूद है, ओ मौजूद है, एन मौजूद है, ई मौजूद है, यानी इससे बन सकता है। आइए हम अगला देखते हैं एन ओ टी ई को। एन है, ओ है, टी है, ई है। अगला हम देखते हैं लेटर को। एल है, ए है, टी है, ई है, आर है। लेकिन रेडियो को आप देख लीजिए, रेडियो में आर आपको दिख जाएगा, ए भी दिख जाएगा, लेकिन पूरे में डी नहीं है। यानी कहने का अर्थ ये होगा कि इंटरनेशनल में जिन शब्द का प्रयोग हुआ है, जिन लेटर का उपयोग हुआ है, उनसे रेडियो नहीं बनाया जा सकता। सही जवाब ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है 45, निम्नलिखित में चार उत्तरों में कौन विकल्प नीचे दिए गए सार्थक क्रम में सजाएगा। यहाँ पर जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें सार्थक क्रम चुनना है। अब घर बनाने की प्रक्रिया को देख लीजिए। पहले जो घर बनते थे मिट्टी के घर बनते थे, इसमें घर कैसे बनते थे आइए हम आपको समझाते हैं। सबसे पहले चिकनी मिट्टी लाया जाता था, उस चिकनी मिट्टी से ईंट बनाई जाती थी, उस ईंट से जो है दीवार बनाए जाते थे, उस दीवार से जो है कमरा बनता था, फिर कई कमरे मिलकर एक मकान बनते हैं। कहने का अर्थ ये हुआ कि आप इसे सही क्रम में सजाएंगे तो सबसे पहले दूसरा, फिर पांचवा, फिर पहला, फिर चौथा, फिर तीसरा आएगा। यानी ये जो क्रम है अपनी जगह सही है। सही जवाब ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, यदि P R A B A को 27595 लिखते हैं, T H I L A K को 3685451 लिखते हैं, तो भारती को क्या लिखेंगे? दोस्तों इस तरह के प्रश्नों को बहुत आसानी से ट्रिक के माध्यम से हल कर सकते हैं। आइए हम आपको आसान तरीका बतलाते हैं। आपको देखना क्या है, सबसे पहले बी है तो बी को देखिए कि यहाँ पर 9 लिखा गया है, दाएं साइड से दूसरा लेटर बी है, बी को 9 लिखा गया है, यहाँ पर 9 जो है सब जगह मौजूद है। अब हम तलाशते हैं आई को, इसमें आई को जो है 8 लिखा गया है, यहाँ भी आई सब जगह मौजूद है 8। अब हम तलाशते हैं एच को, एच को कहाँ क्या लिखा गया है।
एच यहाँ मौजूद है लेफ्ट से सेकंड नंबर, इसको सिक्स लिखा गया है। यहाँ पर सिक्स जो है एक तो सी में मौजूद है, दूसरा ए में मौजूद है। हमारा जो सही आंसर है ए और सी में से कोई एक होगा। अब हम देखते हैं तीसरा लेटर ए को, ए को क्या लिखा गया है? ए को पाँच लिखा गया है। ए को पाँच लिखा गया है, यहाँ भी लिखा गया है, यहाँ भी लिखा गया है। जब आप ए को पाँच मानेंगे तो तीसरा लेटर पाँच होना चाहिए नौ छः के बाद। नौ छः के बाद पाँच जो है केवल और केवल ऑप्शन ए में है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला सवाल है फोर्टी सेवन, एक परिवार है जो घूमने निकला, पुत्री जो है अपने पिता के आगे चलती है। पिता के आगे कौन है? पुत्री है, डॉटर। पुत्र अपनी माता के पीछे चल रहा था। पुत्र जो है अपनी माता के पीछे चल रहा था और पिता के आगे। कहने का अर्थ ये हुआ पिता के आगे है, इसका मतलब मदर है फिर सन है। सबसे पीछे कौन है? तो सबसे पीछे हो जाएगा पिता। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला सवाल है अड़तालीस नंबर, सीमा जो है सुधीर की बहू है और रमेश की भाभी। मोहन सुधीर का पुत्र है और रमेश का अकेला भाई। सीमा और मोहन के बीच क्या संबंध है? दोस्तों जब आप प्रश्न को देखेंगे तो सीमा जो है सुधीर की बहू और रमेश की भाभी है, यानी रमेश के भाई की पत्नी कौन है? सीमा है। मोहन जो है सुधीर का पुत्र है, यानी रमेश भी सुधीर का पुत्र है। कहने का मतलब ये हुआ रमेश और मोहन आपस में भाई हो गए। जब रमेश और मोहन आपस में भाई हो गए और सीमा रमेश की भाभी है, इसका मतलब ये हुआ कि सीमा जो है मोहन की पत्नी है। सही जवाब ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है उनचास नंबर, रहीम जो है सीधा बिंदु ई से एफ तक पाँच किलोमीटर दूर गया। एक बिंदु है ई, ये जो है एफ तक जो है पाँच किलोमीटर दूर जाता है। एफ से वह बाएं मुड़ता है और छः किलोमीटर चलता है। कहाँ पहुँचता है? बिंदु जी पर। वहाँ बाएं मुड़ता है, पाँच किलोमीटर चलता है, एच पर पहुँचता है। वह फिर बाएं मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है, फिर वह आई पर पहुँचता है। अब वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है? यहाँ से यहाँ की दूरी छः किलोमीटर है और यहाँ से यहाँ की दो किलोमीटर है। कहने का मतलब ये हुआ कि प्रारंभिक बिंदु से ये छः में से दो कम चार किलोमीटर दूर है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर डी ई ए डी को डब्ल्यू वी जेड डब्ल्यू लिखा गया है। एफ जी सी एफ को क्या लिखेंगे? दोस्तों अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट को पहला और अंतिम का जब आप जोड़ा लगाएंगे तो आप ए का जोड़ा जेड से लगाएंगे, बी का जोड़ा वाई से लगाएंगे, सी का एक्स से लगाएंगे।
इसी प्रकार डी का जोड़ा डब्ल्यू से लगेगा, ई का जोड़ा वी से लगेगा, ए का जेड से लगेगा, डी का डब्ल्यू से लगेगा। ऐसा ही संबंध आप इधर तलाशिए। एफ का जोड़ा आप किससे लगाएंगे? एफ जो होता है छठा लेटर होता है, अंतिम से छठा लेटर यू होता है। जी का टी से लगेगा, सी का एक्स से लगेगा, क्योंकि पहला प्रारंभ से तीसरा नंबर जो होता है वो सी होता है, अंतिम से तीसरा एक्स होता है। एफ का यू से लगेगा, यानी सही जवाब है ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नांकित में किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? सोडियम एक ऐसा धातु है जिसे आप चाकू से काट सकते हैं। पक्षी अपना घोंसला क्यों बनाता है? पक्षी अपना घोंसला केवल और केवल अंडा देने के लिए बनाते हैं। पर्यावरण व पारिस्थितिकी का जैविक घटक क्या है? पर्यावरण और पारिस्थितिकी का जो जैविक घटक होता है वह वनस्पति होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा पदार्थ जीवाश्म ईंधन है? सौर ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, जल ऊर्जा को आप जीवाश्म ईंधन नहीं कह सकते हैं क्योंकि यह प्रकृति से प्राप्त होता है और चक्रण होता है। लेकिन कोयला जो है ये समाप्त होने वाला है, इसे आप जीवाश्म ईंधन कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन नंबर, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का भौतिक घटक क्या है? पर्यावरण और पारिस्थितिकी का जो भौतिक घटक होता है वह प्रवाहित जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन नंबर, दहन की क्रिया के लिए निम्नांकित कौन सा शर्त आवश्यक है? दहन का मतलब होता है जलना। कोई भी वस्तु तभी जलेगा जब दहनशील पदार्थ की उपस्थिति होगी, दहन के ज्वलन ताप की प्राप्ति होगी, वायु की उपस्थिति होगी। यानी कहने का अर्थ ये हुआ दहन के लिए आवश्यक शर्त है इनमें सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तावन, जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरणीय समस्या का उदाहरण है। पर्यावरणीय समस्या में अनेकों समस्या आती है, जैसे ओजोन का ह्रास होना, अम्लीय वर्षा का होना, हरितगृह प्रभाव, यानी ये सभी के सभी जो है पर्यावरणीय समस्या हैं। अगला क्वेश्चन है 59, पर्यावरणीय ह्रास का मानवीय कारण है। पर्यावरण का जो ह्रास होता है उसके मानवीय कारण भी जिम्मेदार होते हैं, जैसे जनसंख्या विस्फोट के कारण पर्यावरण का ह्रास होता है, वनोन्मूलन के कारण पर्यावरण का ह्रास होता है, नगरीकरण के कारण पर्यावरण का ह्रास होता है। यानी ये सब के सब जो है पर्यावरण ह्रास के लिए जिम्मेदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साठ नंबर, निम्नलिखित में कौन सी गैस वायु को सबसे अधिक प्रदूषित करती है? सबसे विषैला गैस जो है इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये वायु को बहुत जल्द गहरा प्रदूषण देता है। अगला सवाल है, बैलों द्वारा गाड़ी को खींचना किस बल का उदाहरण है? जब बैल गाड़ी को खींचेगा तो अपनी पेशी का उपयोग करके खींचेगा, इसलिए यह पेशीय बल हो गया। बासठ नंबर क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है। आप वायु प्रदूषण को कम कर सकते हैं वृक्ष लगाकर।
सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरसठ नंबर, पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को कम करते हैं। पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को इसलिए कम करते हैं कि वे प्रकाश संश्लेषण के क्रम में अपने भोजन बनाने के क्रम में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है चौंसठ नंबर, किस दृष्टि दोष को अवतल एवं उत्तल दोनों लेंसों से बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है? अगर आपको कुछ ऐसी आंख की बीमारी है जिसमें अवतल उत्तल दोनों लेंसों से बने द्विफोकसी लेंस के चश्मे का उपयोग किया गया है तो आप जरा दूरदृष्टिता आंख की बीमारी से ग्रसित हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंसठ नंबर, राष्ट्रपति की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए की जाती है? राष्ट्रपति की नियुक्ति पाँच वर्ष के लिए की जाती है। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों पर सफेदी के लिए किया जाता है? अगला क्वेश्चन है छियासठ नंबर, निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों पर सफेदी करने के लिए किया जाता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच टू का प्रयोग दीवारों पर सफेदी करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है? बहुलक का मतलब होता है बीच का पार्ट, मध्यांक मध्यमान का मतलब होता है बीच का पार्ट, लेकिन प्रसार जो होता है ये अलग होता है। अगला सवाल है अड़सठ नंबर, निम्नलिखित में किसे मुख्य अधिकारी ग्रंथि कहते हैं? पीयूष ग्रंथि को मुख्य ग्रंथि अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर, बच्चों के सामाजिक विकास में खेल का विशेष महत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर नंबर, प्राकृतिक गैस में मुख्यतः मीथेन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकहत्तर नंबर, पहाड़ों पर काफी नमी व जल होता है फिर भी मरुद्भिद क्यों होते हैं? यानी पानी और जल होने के बावजूद भी वहाँ रेगिस्तान होते हैं, चिकनी मिट्टी नहीं होती, पानी में नमी, मिट्टी में नमी नहीं होती। इसका कारण है पहाड़ों पर ढलान होता है, ढलान के कारण पानी बह जाता है, पौधे द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता, इसलिए वो जमीन बंजर है, पेड़ पौधे नहीं उगते। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहत्तर नंबर, खाना पकाने के लिए सबसे अच्छा ईंधन कौन है? खाना पकाने के लिए जो सबसे अच्छा ईंधन होता है वो एलपीजी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है? नॉर्वे में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौहत्तर नंबर, पारिस्थितिक तंत्र के जैविक व अजैविक घटकों को कौन जोड़ते हैं? पारिस्थितिक तंत्र के जैविक और अजैविक घटकों को अकार्बनिक पदार्थ जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचहत्तर नंबर, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी के निर्धारित न्यूनतम आयु क्या है? कोई भी व्यक्ति लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है, शर्त यह है कि उसकी आयु न्यूनतम 25 वर्ष हो। अगला क्वेश्चन है छिहत्तर नंबर, किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम बिहार को अपने साम्राज्य में मिलाया था?
वह मुगल शासक अकबर था जिसने सर्वप्रथम बिहार को अपने साम्राज्य में मिलाया। अगला क्वेश्चन है, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में स्थापित किया गया, यह किसके द्वारा स्थापित किया गया था? यह लिच्छवी गणराज्य द्वारा स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है 78 किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की राजधानी के रूप में चयन किया गया? पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम राजधानी बनाने वाला शासक उदयन था। सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? हल्दी घाटी का युद्ध 1576 ईस्वी में हुआ। अगला क्वेश्चन है, भारत में सिंचाई की सबसे लंबी नहर कौन है? भारत में जो सिंचाई की सबसे लंबी नहर है वह इंदिरा गांधी कैनाल, इंदिरा गांधी नहर है। अगला क्वेश्चन है 81 नंबर, प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के अनेकों उद्देश्य होते हैं, लेकिन भाषा संबंधी व्याकरण को पूरी तरह कंठस्थ करना यह प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? भाषा कौशल के संदर्भ में जो उचित कथन है वो ये है कि भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ये चारों कौशल आपस में अंतर संबंधित होते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है 83 नंबर, इस कहानी में पहाड़ी घाटी शब्द का उपयोग हुआ है। पहाड़ी क्षेत्र से जुड़े शब्दों को सोचकर लिखो। यह आपके अभ्यास की किस प्रकार के प्रश्न का उदाहरण है। पहाड़ी घाटी शब्दों को पढ़ाया गया और बच्चों को कहा गया पहाड़ी से मिलते जुलते शब्द सोचकर लिखो। बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास होगा और इस क्रम में वो संदर्भ में व्याकरण सीखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84 नंबर, व्यक्ति में उस मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उनके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है क्या कहलाता है? व्यक्ति के अंदर कुछ ना कुछ खूबी होती है, गतिशील संगठन होता है मनोशारीरिक अवस्थाओं का, और पर्यावरण में वो सामंजस्य निर्धारित करता है, इसे ही व्यक्तित्व कहते हैं। अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण है। अंगूर को खट्टा कहा गया है, यह एक उदाहरण है यौक्तिकीकरण का। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86 नंबर, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। उच्च प्राथमिक स्तर कहते हैं कक्षा 6 से 8 को, अपर प्राइमरी लेवल। अगर इसमें भाषा शिक्षण दिया जाए तो हिंदी भाषा शिक्षण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या हो जाएगा? बच्चों में समझ के साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता का विकास करना ही भाषा शिक्षण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87 स्पिनर ने भाषा सीखने की प्रक्रिया में किस पर सर्वाधिक बल दिया है? स्पिनर ने जो भाषा सीखने की प्रक्रिया में अनुकरण पर सर्वाधिक बल दिया है। अगला सवाल है 88 सतत आकलन का क्या उद्देश्य होता है? सतत आकलन का मतलब यह होता है कि लगातार बच्चों का आप आकलन कीजिए, न कि उसकी परीक्षा लीजिए। अगर आप बच्चों का लगातार आकलन करेंगे तो आपको ये पता चलता रहेगा बच्चों ने कब कितना सीखा है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89 निम्न में कौन सा कारक मंद बुद्धि बालक के लिए आवश्यक नहीं है? मंद बुद्धि बालक के लिए जो आवश्यक होता है, जो जो कारक, उसमें मौलिकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 90 नंबर, एक छात्र जो हमेशा नई नई जानकारियों के लिए स्रोतों की खोज करता है और शिक्षक व सहपाठियों से तर्क वितर्क करता है, ये बच्चा जो है प्रतिभाशाली बालक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 91 निम्नलिखित में कौन विकास का सिद्धांत है? विकास का सिद्धांत कहता है कि विकास रेखीय नहीं बल्कि वर्तुलाकार होता है। विकास का सिद्धांत कहता है कि विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। विकास का सिद्धांत कहता है कि विकास की सभी प्रक्रियाएं आपस में अंतर संबंधित होते हैं। विकास का सिद्धांत कहता है कि विकास की सभी दर जो होती है समान नहीं होती है बल्कि असमान होती है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92 बालिका शिक्षा को महत्ता देना उचित है, इसका कारण क्या हो जाएगा? अगर आप बालिका शिक्षा को महत्ता दे रहे हैं, इसका मतलब सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में बालिका ही समर्थ होती है। एक बालिका का शिक्षा देना ही एक कुल का शिक्षा देना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93 शिक्षार्थियों को सबसे कम प्रतिबंधित विद्यालय वातावरण में रखने के माध्यम से क्या होगा? विद्यालय में जो परिवर्तन आएगा वो दूसरे बच्चों को संवेदनशील बनाएगा कि वे अलाभान्वित बच्चों को दबाए नहीं, उन्हें नीचा ना दिखाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाइगोत्स्की ने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत जो दिया था, इसके अनुसार संस्कृति और भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है। आपके अंदर कोई बुरी आदत है उसे आप अनुबंधन द्वारा ही सुधार सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 भाषा शिक्षण में कौन बिंदु सबसे कम महत्वपूर्ण है? भाषा शिक्षण में अनेकों बिंदु को इंक्लूड किया जाता है, लेकिन पाठ्य सामग्री जो होता है सबसे कम महत्वपूर्ण होता है। इसमें बोलने की आज़ादी भाषाई अभ्यास जिसे कहते हैं, भाषिक परिवेश कहते हैं, ये सब इम्पोर्टेंट होता है। परीक्षा भी इम्पोर्टेंट ये है कि अपनी इच्छा से आपको शब्दों को सॉल्व करने का मौका मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। सतत मूल्यांकन यानी लगातार आकलन करना, इसमें निहितार्थ है बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, डैश के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत रिकॉर्ड की विशेषता है, यानी यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है, इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि उपलब्ध नहीं कराता है। 99 नंबर क्वेश्चन है, शिक्षकों का गैर मित्रतापूर्ण बर्ताव किस प्रकार का वातावरण तैयार कर सकता है? अगर शिक्षकों में आपसी गैर मित्रतापूर्ण व्यवहार है तो ये भय और विस्मय का माहौल पैदा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 नंबर, एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने साथ जो अनुभव लाती है उसे क्या करना चाहिए? प्रारंभिक कक्षा है इसलिए बच्चे के अनुभव को शामिल करना चाहिए, संचय करके उसका प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों ये थे 100 सवालात जो दक्षता एग्जाम रिवीजन टेस्ट के सेट 2 से लिए गए थे। सभी 100 सवालात को हमने अच्छे से समझाया है। अगर आपको कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन अभी भी है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों दक्षता परीक्षा की कंप्लीट तैयारी के लिए आप हमसे संपर्क करें 7631314948 पर। दक्षता परीक्षा के अतिरिक्त आप C TET, C T B Ed, D El Ed entrance सहित ऑल टीचिंग एग्जाम के साथ साथ board exam, competitive exam, entrance exam की बेहतर तैयारी के लिए आप हमसे संपर्क करें। Thanks for watching.